दोस्तों, इस वीडियो में आपसे Realme Narzo 70 Turbo smartphone के बारे में बात करने वाला हूँ। ये हमने पर्पल कलर में परचेज किया है और ये हमने आठ एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट परचेज किया है। दो हज़ार का इसमें डायरेक्ट कूपन लग रहा है सभी वेरिएंट्स में, तो आप इसे डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं बिना किसी कार्ड के। ये काफ़ी अच्छा पॉइंट हो जाता है। आपको कोई प्राइम मेंबरशिप, किसी भी कार्ड डिस्काउंट की वगैरह की जरूरत नहीं होगी। डायरेक्ट दो हज़ार का कूपन लगाओ और इस फोन को पंद्रह हज़ार रुपये से कम में परचेज कर लो। और आप अगर ज़्यादा वेरिएंट परचेज करना चाहते हैं तो एक एक हज़ार रुपये वेरिएंट के हिसाब से बढ़ते जाएंगे। तो ये अच्छी बात है, सब में कूपन अवेलेबल है। आप चाहें तो अभी भी जाकर इसे परचेज कर सकते हैं। वीडियो मैंने एक दो दिन बाद बनाया, इसको टेस्टिंग किया, अच्छे से चेक किया। ये परफॉर्मेंस में पंद्रह हज़ार रुपये से कम में बेस्ट मोबाइल है। पंद्रह हज़ार रुपये के अराउंड भी काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है ये। इसका अच्छी परफॉर्मेंस होने का रीजन ये है कि इसमें हमें पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस रेंज के हिसाब से MediaTek Dimensity seven three zero zero chipset देखने को मिल जाती है, जो कि फोर नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर आती है। साथ में इसमें हमें U F S three point one का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। यही इसका मेन परफॉर्मेंस का रीजन है। ये काफ़ी अच्छी स्टोरेज क्वालिटी है प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग। इस प्राइस रेंज में लगभग लगभग इस टाइप की स्टोरेज नहीं मिलती है, लेकिन इसने इसमें प्रोवाइड की है realme NARZO वालों ने, तो अच्छा ऑप्शन है ओवरऑल परफॉर्मेंस के हिसाब से। कैमरा डिपार्टमेंट की अगर मैं बात करूं तो 50 मेगापिक्सल का सेंसर है, पीडीएफ का सपोर्ट देखने को मिलता है और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है, जिससे हम 4K में 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं प्राइमरी कैमरे से, और सेल्फी कैमरे से हम फुल एचडी में 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं 16 मेगापिक्सल के सेंसर के साथ। तो कैमरे में इतना दमदार फोन नहीं है। अगर आपको स्पेशल इस प्राइस रेंज में पंद्रह हज़ार से कम में पंद्रह हज़ार के आसपास कैमरा फोन चाहिए तो आप Samsung Galaxy M thirty five five G देख सकते हैं। वो अठारह से बीस हज़ार के आसपास बिकता था, अभी इसमें वो तेरह हज़ार सात सौ के आसपास मिल रहा है और चौदह हज़ार आप उसकी प्राइस मानकर चलें तो भी अच्छा स्मार्टफोन है। कैमरे के डिपार्टमेंट ऑल ओवर वीडियो रिकॉर्डिंग के हिसाब से भी अच्छा फोन है और ऑल सुपर क्वालिटी देखने को मिलती है। थोड़ा बल्कि लगता है, बल्कि तो ये भी लगता है, लेकिन ये अच्छा फ़ोन है परफॉर्मेंस के हिसाब से, वो अच्छा फ़ोन है ओवरऑल प्रीमियम और ब्रांड वैल्यू के हिसाब से और ओवरऑल कैमरा डिपार्टमेंट में। ये कैमरा डिपार्टमेंट में पीछे हो जाता है उसके मुकाबले। तो अगर आपको अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से परचेज करना है तो आप कोई सा भी स्मार्टफोन परचेज कर सकते हैं। जरूरी नहीं मैं जो आपको सजेस्ट कर रहा हूँ वो आप परचेज करें। अगर आप थर्ड ऑप्शन पर जाना चाहते हैं तो मोटोरोला का जी सिक्सटी फोर भी परचेज कर सकते हैं। आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इसको आप प्रायोरिटी पे जब भी रखें जब आपका परफॉर्मेंस यूजेज हो। अगर आपका अदर यूजेज है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा हो तो। और अगर आपने भी इस स्मार्टफोन को यूज किया है तो कमेंट करके जरूर बताएं। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल है, सुझाव हो तो कमेंट जरूर करें। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।